तो इस वीडियो हम लोग देखेंगे कि Subquery क्या होता है। तो एक्चुअली जो Subquery वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है SQL में। ये आपको डेटा एनालिटिक्स में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा और ये आपके जो जो क्वेरी आप लिखते हो SQL के अंदर उसको ये डायनामिक बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो वो भी हम लोग आने वाले वीडियो में देखेंगे आगे। और साथ ही साथ इस वीडियो हम लोग देखेंगे कि Subquery का सिंटैक्स कैसे होता है, इसको आप वेयर क्लॉज के साथ कैसे यूज़ करते हो SQL में, और साथ ही साथ उसमें आप कैसे डिफरेंट ऑपरेटर्स का भी यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि Subquery होता क्या है। तो एक्चुअली जो Subquery है, अगर उसका हम लोग बेसिक लेवल पर बात करें तो जो आप कोई भी क्वेरी लिखते हो उसका जो आउटपुट आता है उस आउटपुट के ऊपर अगर आप कोई क्वेरी रन करते हो तो फिर हम लोग इसको Subquery बोलते हैं। ठीक है, और इसी Subquery को आप इनर क्वेरी भी बोलते हो और नेस्टेड क्वेरी भी बोलते हो। तो अगर इसका बेसिक डेफिनेशन देखो, a sub query allows us to create complex query on the output of another query. ठीक है, और इसका जो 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 बेसिकली सिंटेक्स होता है उसमें दो या दो से ज़्यादा सेलेक्ट स्टेटमेंट का यूज़ होता है। तो आप नीचे सिंटेक्स भी देख सकते हो, सेलेक्ट कॉलम के नेम या कॉलम के नेम्स फ्रॉम टेबल नेम, उसके बाद आप लिखोगे वेयर क्लॉज और उसके बाद कॉलम नेम, जिस भी कॉलम के ऊपर आपको Subquery लगाना है, कॉलम नेम और फिर ऑपरेटर का यूज़ करते हो। उसके बाद ब्रैकेट के अंदर आप Subquery लिखते हो। ठीक है, और जो Subquery उसका सिंटेक्स भी बेसिक, जो बेसिक अपना SQL का सिंटेक्स होता है वैसे ही आप लिखते हो, बस वो ब्रैकेट के अंदर होता है। तो इसको हम लोग, इसीलिए इसको हम लोग इनर क्वेरी या Subquery भी बोलते हैं। तो अब इसको थोड़ा और अच्छे से समझने के लिए एग्जाम्पल कंसिडर कर लेते हैं। तो इस एग्जाम्पल में आप देख सकते हो कि जो क्वेश्चन है, find the details of customers whose payment amount is more than the average of total amount paid by all customers. तो ये आप पहले राइट साइड में एक टेबल देख लीजिए। तो इसमें कस्टमर आईडी है, अमाउंट है, मोड है और पेमेंट डेट है। तो ये चार कॉलम्स है मेरे पास। तो इसमें उनको वो कस्टमर्स के डिटेल चाहिए जिनका amount more than average amount है टोटल अमाउंट पेड में से। तो इस क्वेश्चन को थोड़ा इजी बनाने के लिए हम लोग दो पार्ट में ब्रेक कर लेते हैं। तो आप नीचे देख सकते हो, सबसे पहला पार्ट आएगा कि आपको इस टोटल अमाउंट जो कॉलम है इसका एवरेज वैल्यू फाइंड करना होगा, और दूसरा दूसरा अपना पार्ट हो जाएगा कि जब एक बार आपको एवरेज वैल्यू मिल जाएगा तो फिर आपको कस्टमर जो जिनका डेटा चाहिए उसको हम लोग उसका डेटा हम लोग फिल्टर कर लेंगे। तो अब चलते हैं SQL में और इसको रन करके देखते हैं। तो ये आगे हम लोग SQL में, तो सबसे पहले हम लोग टेबल देख लेते हैं जो इनपुट डेटा है। सेलेक्ट सब कुछ फ्रॉम पेमेंट टेबल, इसको करते हैं रन। तो आप देख सकते हो जो अभी हम लोगों ने डेटा देखा था, कस्टमर आईडी, अमाउंट, मोड और पेमेंट डेट। सबसे पहला पार्ट था फाइंड दी एवरेज वैल्यू। ठीक है, तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे लिखूँगा सेलेक्ट एवरेज और जिस कॉलम का मुझे एवरेज फाइंड करना है तो मुझे करना है अमाउंट का। ठीक, इसको करते हैं रन। तो अब आप आउटपुट देख सकते हो, जो मेरा एवरेज वैल्यू है वो आ रहा है 164। इसका जो सेकंड पार्ट है क्वेश्चन का, फर्स्ट पार्ट तो हो गया, सेकंड पार्ट था filter the कस्टमर डेटा जो कि ग्रेटर हो एवरेज वैल्यू से, है ना। तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं बेसिक बोलूँगा इसको सेलेक्ट, अभी के लिए मैं बोल देता हूँ सब कुछ सेलेक्ट कर लो आप फ्रॉम पेमेंट टेबल से, और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा वेयर क्लॉज का, where amount is greater than, मुझे पता है कि जो एवरेज वैल्यू है वो 164 है, तो यहाँ पे मैं लिख दूँगा 164। ठीक, अब इसको करता हूँ रन। तो अब आप आउटपुट देख सकते हो, मेरे पास आउटपुट आ गया है, कस्टमर आईडी 2 है, अमाउंट जिसने पे किया था 500 और जिस मोड से किया है वो है क्रेडिट कार्ड और पेमेंट डेट। ठीक है, तो जो आउटपुट चाहिए था वो आ गया है। बट ये ये भी एक अप्रोच हो सकता है, बट ये क्या है कि ये डायनेमिक नहीं है। डायनेमिक मतलब तो ये मेरा पेमेंट टेबल है, तो इसमें जो आपको ये 164 वैल्यू आया है ये इस कॉलम के ऊपर आया है, है ना, ये सभी वैल्यूज़ को मिला के जो एवरेज है वो 164 है। बट कल को अगर इसमें से कोई रिकॉर्ड डिलीट होता है या कोई नया रिकॉर्ड ऐड होता है तो आपको फिर ये अपने क्वेरी में जाके ये वैल्यू चेंज करना होगा, है ना। तो ये मतलब ये बेस्ट प्रैक्टिस नहीं माना जाता है जब भी आप SQL में क्वेरी लिखते हो, आपकी जो क्वेरी है वो डायनेमिक होनी चाहिए, ऑप्टिमाइज्ड होनी चाहिए, है ना। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो हम लोगों ने ऊपर ये लिखा था ना सेलेक्ट एवरेज वैल्यू, इसको उठा के हम लोग जो 164 था इसकी जगह रिप्लेस कर देंगे, ठीक, बाकी सब कुछ एज इट इज़ रहेगा। तो आप देखो इसको रन करते हैं हम लोग, आउटपुट सेम आना चाहिए। तो अभी भी देख सकते हो आप एक ही आउटपुट आ रहा है कस्टमर आईडी 2, जो कि अभी हमारा पहले भी आया था। तो ये जो हम लोगों ने ब्रैकेट के अंदर जो क्वेरी यूज़ किया ना, वैल्यू की जगह 164 वैल्यू जो आ रहा था उसकी जगह हम लोगों ने जो ये क्वेरी यूज़ किया, इसी क्वेरी को हम लोग Subquery बोलते हैं, ठीक है, या इसको इनर क्वेरी बोलते हैं, nested query बोलते हैं। क्योंकि आप देखो ये हमारा एक क्वेरी हो गया जहाँ पे हम लोगों ने वेयर क्लॉज लगाया, उसके बाद हम लोगों ने Comparison Operator लगाया और उस ऑपरेटर के बाद फिर हम लोगों ने क्वेरी का यूज़ किया। तो एक्चुअली अगर आप ये देखोगे तो ये जो दोनों क्वेरी लिखी है यहाँ पे, एक ये वाला और ये जो नीचे लिखा हुआ है, ये दोनों क्वेरी सेम है, है ना। बस इसमें डिफरेंस ये है कि यहाँ पे हम लोगों ने हार्ड कोड कर रखा है, एक वैल्यू जो थी उसका आउटपुट लाके खुद से लिखा है मैनुअली, और यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया उसको डायनेमिक बना दिया। तो कल को अगर डेटा में कोई भी चेंज होता है तो ये ऑटोमेटिकली जो राइट रिजल्ट है, जो करेक्ट डेटा है, जो आउटपुट है, वो आपको यहाँ पे फेच करके दे देगा। तो इसको हम लोग Subquery बोलते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक क्वेरी है सेलेक्ट और वेयर क्लॉज तक, उसके बाद फिर हम लोगों ने Comparison Operator लिखा और फिर दूसरी सेलेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, दूसरी सेलेक्ट क्वेरी है। तो यहाँ पे हम लोगों ने जो ऑपरेटर यूज़ किया वो है Comparison Operator, क्योंकि ग्रेटर देन सिंबल यूज़ किया है। तो अभी इस केस में तो हमारे पास सिंगल वैल्यू आउटपुट में आ रहा है, है ना, जैसे 164, तो इसलिए हम लोगों ने ईजिली Comparison Operator को यूज़ कर लिया। बट अगर सपोज करो यहाँ पे एक से ज़्यादा वैल्यूज़ आ रही हैं तो उस केस के लिए हम लोग फिर लॉजिकल ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे अभी हम लोग नेक्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं उसमें इन स्टेटमेंट यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पूरा डेटा देख लेते हैं। तो मैं लिखता हूँ सेलेक्ट सब कुछ फ्रॉम पेमेंट।
ठीक है, तो मेरे पास एक और टेबल है जिसका नाम है कस्टमर। ठीक है, इसको मैं करता हूँ रन। तो आप आउटपुट देख सकते हो, यहाँ पे भी कस्टमर आईडी है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और एड्रेस आईडी। तो इसमें चार कॉलम है, कस्टमर आईडी मेरे पास कॉमन है। तो इसमें से मैं आउटपुट क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मुझे सिर्फ और सिर्फ कस्टमर आईडी मिल जाए। ठीक है, अगर मैं इसको रन करता हूँ तो आप आउटपुट देखो क्या आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मल्टीपल आउटपुट आया है ना, चार रोज ऑफ डेटा आया है, जबकि प्रीवियस वाले हमारा जो सब क्वेरी था उसमें सिंगल आउटपुट आया था। तो अगर आपके पास मल्टीपल आउटपुट आ रहा है तो उस केस में हम लोग Comparison Operator का यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, लॉजिकल ऑपरेटर्स का यूज़ करेंगे। तो जैसे अभी मैं इन यूज़ करता हूँ, तो उससे पहले मैं बोलता हूँ सेलेक्ट। तो अभी मैं पेमेंट टेबल से डेटा उठा रहा हूँ, तो मुझे चाहिए पेमेंट टेबल से कस्टमर आईडी। पेमेंट टेबल में मेरे पास अमाउंट है और मोड है। ठीक है, किस मोड से मैंने पेमेंट किया है। अभी मैं यहाँ पे लिखता हूँ फ्रॉम पेमेंट और उसके बाद वेयर कस्टमर आईडी इन, और फिर मैं यूज़ करूँगा इनर क्वेरी का या सब क्वेरी का। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखो मैंने IN Operator का यूज़ किया और इसमें से आउटपुट में क्या आएगा, कस्टमर आईडी जो है वो इसमें से होना चाहिए। इसमें से मतलब इसका आउटपुट आप देखो यहाँ पे ये चार वैल्यूज़ है। तो अगर कस्टमर आईडी मेरा इन चार वैल्यूज़ में से पेमेंट टेबल में होगा तब ये आपको आउटपुट देगा, अदरवाइज आउटपुट नहीं देगा। तो ये एक तरह का ज्वाइन हुआ, बट उसको हम लोग थोड़ा डिफरेंट फॉर्म में कर रहे हैं। ठीक है, तो अभी इसको रन करते हैं। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हो, यहाँ पर सिर्फ दो रोज ऑफ डेटा आया है, जो कि कस्टमर आईडी वन और कस्टमर आईडी टू। वो ऐसा इसलिए क्योंकि जो कस्टमर टेबल है और जो पेमेंट टेबल है उन दोनों टेबल में सिर्फ यही दोनों कस्टमर आईडी कॉमन है, इसलिए हम लोगों ने IN Operator का यूज़ किया था। तो जो कॉमन है उसी का रिजल्ट आया, बाकी का नहीं आया। ठीक है, तो इस तरह से भी आप IN Operator का यूज़ करके सब क्वेरी रन कर सकते हो। इसके अलावा एक और ऑपरेटर होता है जिसको हम लोग EXISTS Operator बोलते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, तो उसको भी हम लोग एक बार रन करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पेमेंट टेबल है, यहाँ पे बस customer ID but first name और लास्ट नेम नहीं है, वो कस्टमर टेबल में है। तो इसको एक तो हम लोग ईजिली कर सकते हैं ज्वाइन की हेल्प से। दूसरा तरीका आता है आप सब क्वेरी से भी इसको कर सकते हो using exist function, using exist operator. ठीक है, तो वो भी हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे मोर देन हंड्रेड मेरे पास दो ही रिजल्ट आएंगे। ठीक है, एक तो ये है जिसका कस्टमर आईडी एट है और दूसरा कस्टमर आईडी टू है। ठीक है, बट कंडीशन ये भी होगी कि वो कस्टमर आईडी दोनों में कॉमन होनी चाहिए, ज्वाइन में भी यही होता है ना। तो वो कस्टमर आईडी अगर टू देखें तो टू तो पेमेंट टेबल में है और कस्टमर आईडी टेबल में भी है, कस्टमर टेबल में भी है, बट ये जो वन हंड्रेड टेन है ये पेमेंट टेबल में है बट कस्टमर टेबल में ऐसा कोई आईडी नहीं है, है ना, तो ये डेटा नहीं आएगा। तो आउटपुट हमारे पास सिर्फ एक डेटा आएगा जो कि ये कस्टमर आईडी टू और उसका वैल्यू आएगा मोर देन फाइव हंड्रेड। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग सब कुछ उड़ाता हूँ मैं, कंट्रोल ए। तो सबसे पहले हम लोग इनर क्वेरी लिख लेते हैं। तो सेलेक्ट आ, मुझे चाहिए होगा कस्टमर आईडी और अमाउंट, और ये आएगा मेरा फ्रॉम पेमेंट टेबल। और यहाँ पे जो कंडीशन लगेगी, अगर मैं बोलता हूँ where amount is greater than hundred, एक कंडीशन तो ये हो गई। तो अगर इसको मैं रन करता हूँ तो आप आउटपुट देखो, तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हो। मेरे पास दो रोज़ ऑफ डेटा आया है, एक तो जिसका कस्टमर आईडी एट है और जिसका आईडी टू है, और इसका अमाउंट फाइव हंड्रेड है और वन हंड्रेड टेन है, जो कि ग्रेटर देन हंड्रेड है। ठीक है, तो ये तो हमारा इनर क्वेरी हो जाएगा। इसमें एक कंडीशन और आएगा कि दोनों में कस्टमर आईडी सेम होना चाहिए, है ना। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये इनर क्वेरी में जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं लिखूँगा सेलेक्ट फर्स्ट नेम चाहिए मुझे, लास्ट नेम चाहिए, किस में से चाहिए मुझे, चाहिए फ्रॉम कस्टमर टेबल, और तो कस्टमर टेबल को मैं बोल देता हूँ सी, और जहाँ पे मैं बोलूँगा वेयर क्लॉज, और यूज़ करूँगा मैं EXISTS Operator का, और यहाँ पे मैं लिखूँगा अपना ये वाला क्वेरी, इसको यहाँ से करूँगा कट, यहाँ पे पेस्ट। इसमें कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। आ, मैं काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा इधर भेज देता हूँ। हम्म, इसमें आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा, वो है कि ये जो पेमेंट है इसको मैं बोलता हूँ पी, और यहाँ पे जो वेयर क्लॉज लगाया है यहाँ पे आ जाएगा मेरा एंड, और उससे पहले मैं बोलूँगा P dot customer ID is equals to C dot customer ID। ठीक, तो यहाँ पे क्या होगा, अगर कस्टमर आईडी दोनों टेबल में कॉमन है और अमाउंट मोर देन हंड्रेड है, तो फिर मुझे उस कस्टमर का फर्स्ट नेम और लास्ट नेम चाहिए आउटपुट में। ठीक है, अब इसको करते हैं रन। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हो, सिर्फ सिंगल आउटपुट आया है, वो है मदन मोहन, और उसका अमाउंट मोर देन हंड्रेड होगा और दोनों का कस्टमर आईडी दोनों टेबल में कॉमन होगा, है ना, इस कंडीशन के हिसाब से आया। तो ये एक तरह का काफ़ी ईजी आप बोल सकते हो ज्वाइन का अल्टरनेटिव वे है कि आप यूजिंग सब क्वेरी सेम रिजल्ट ला सकते हो, जो कि आप ज्वाइन की हेल्प से लाते हो।